हेलो दोस्तो आज मैं आपके लिए पसुपालन में इस्तमाल होने वाली नई मसीने वद तरीके लेकर आया हूँ जिनके कारणामे देखकर आप सचमुझ हैरान रह जाएंगे तो लाश्ट तक वीडियो जरूर देखेगा ताकि आप कोई भी जानकारी मिस न कर दें नमबर वन फोर्स्टर टेकनीक दोस्तो मिलिए इस मौडन टेकनीक से जिसके खासियत जानकर आप सचमुझ हैरान रह जाएंगे दोस्तो अगर आप पसुपालन वैसाय में सौ परतिसत मुनाफ़ा पाना चाहिए तो यह टेकनीक आपको जरूर अपनाना चाहिए दोस्तो इस एक smart neckband मिल जाता है जिसमें advanced sensor लगे होते हैं और यह neckband को आपको बस पालतू पसुओं के गले में लगा देना होता है जिसके बाद आप इन पसुओं के भूखे होने का बिमार होने का प्यास लगने का वा कई सारे infection का असानी से पता लगा सकते हैं इसके आपको बस इसके app क अपने mobile phone या tablet में install करके इसके neckband को connect कर लेना होता है जिसके बाद आपको इसके app पर पालतू पसुओं के health की जानकारी easily मिलती रहती है और आप अच्छी ताह से पालतू जानौरों की देख बाल भी कर पाते हैं दोस्तो अब मिले इस new पसुपालन वाली machine से जिसके काम करने का तरीका सचमुच लाजवाब है इस modern machine का इस्तमाल पालतू जानौरों के मलमूतु को पूरी तरह से साप करने के लिए किया जाता है इस machine की खास बात यह है कि यह machine बड़े ही सफाई से मलमूतु को साप करने के साथ साथ इसे machine में लगे vacuum के जरिये अंदर खीच कर इखटा भी करते जाती है ताकि इस मलमूतु को जैविक खाद बनाये जा सके इस machine के सामने वाले panels के left right side वो नीचे की तरफ rubber लगे होते हैं जिस कारण फर्स में scratch नहीं आपाते और इसके panel को आप जगा के हिसाब से कम्या जादा फैला भी सकते हैं नमबर त्री इजैक मिलकर मसीन दोस्तों अब मिलिए इस कमाल के न्यू फार्मिंग मसीन से जो की सचमुच पसू पालन वालों के लिए एक दम परफेक्ट है आपको पता ही होगा कि हाथों से गाय का दूद निकालना कितना ज्यादा समय लेने वाला काम होता है लेकिन इस मसीन का इस्तमाल करके आप कई गुनत तेजी से गाय से दूद निकाल सकते हैं इसे आपको बस कुछ इस्ता से गाय की दूद में फसा देना होता है जिसके बाद आपको बस इसके हैंडल को प्रेस करना होता है और गाय से दूद आर्टोमेटिक ही निकलते जाता है दोस्तो अब मिलिए इस स्मार्ट ड्रिंक इस्टेशन से जिसको गाय के बच्छनों को दूद पिलाने के लिए इस्तमाल में लाए जाता है इस स्मार्ट ड्रिंक की खांस बात या है कि इसके नोजल को टच करते ही इससे आर्टोमेटिक ही दूद बाहर आने लगता है जिस खारणर जैसे ही बचठे इससे मुह से लगाते हैं आटोमेटिक ही दूध आने लग जाता है और जैसे ही टच करना बंद करते हैं आटोमेटिक ही दूध आना बंध हो जाता है तो दोस्तो आज के तुम बस इतना ही